देश की आनबान और शान का नाम है इंडियन आर्मी अज देश के हर युवा के मन में ये बात होते है कि वो इंडियन आर्मी में जाए लेकिन बहुत कम लोग ही इतने खुश नसीब होते हैं जिने देश की रक्षा करने का मौका मिलता है दोस्तों ये बात सबको पता है कि इंडियन आर्मी में कोई जौब करने नहीं जाता यहां तो सब अपने देश के प्रती प्यार दर्शाने जाते हैं और यही चीज है कि हमारे सभी पडोसी देश हमसे डरते हैं क्योंकि हमारी सेना किसी से भी लोहा लेने के लिए हमेशा तयार रहते हैं लेकिन बड़ा सवाल यह है कि जब सेना की भरती शुरू होती है तो फिजिकल और रेटन एक्जाइम के बारे में तो सबको पता होता है लेकिन medical exam के बारे में बहुत कम युवाओं को जानकारी होते हैं और आलजम आपको ऐसी के बारे में अपनी इस वीडियो में information देने वाले हैं अगर आप भी इंडियन आर्मी में जाने का सपना देख रहे हैं और medical exam के तयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को अन तक जरूर देखेगा जोस्तों इंडियन आर्मी में medical test के शुरुआद चेस्ट से होते हैं इस टेस्ट के दोरान सभी उमीदवारों को minimum 5 cm अपना चेस्ट फलाना पड़ता है सभी उमीदवार normal अंदर की और खीच कर अपनी चेस्ट को फलाते हैं और जो उमीदवार ये करने में सफल हो जाता है उसका चेस्ट medical test हो जाता है दोस्तों चेस्ट टेस्ट में किसी भी प्रकार से घबराने की ज़रत नहीं है अपना normal शरीर रखकर आप आसानी से 5 cm अपना सीना फुला सकते हैं और आप इस टेस्ट में आसानी से पास हो जाएंगे अगर आप घबराते हैं तो आपको सबसे बड़ी प्रॉबलम ये होगे कि आप अपना चेस्ट नहीं फुला पाओगे क्योंकि सही तरीके से अपने अंदर सांस नहीं कीच पाओगे इसलिए आपको अपना शरीर नॉर्मल रखना है इंडियोन आर्मी के इस भरती में जो भी उमीदवार दोड़ के दौरान पास हो जाते हैं उसके बाद उनका मेडिकल टेस्ट होता है वेट टेस्ट में सभी उमीदवारों का नॉर्मल वेट 50 किलो होना चाहिए इससे कम वजन होने पर उस उमीदवार को भरती से निकाल दिया जाएगा इसके अलावा सबसे बड़ी जानकारी ये होनी चाहिए कि आपके जितनी लंबाई होगी उसके अनुसार आपके शरीर का वजन होना चाहिए सबसे बड़ी साबधानी ये है इसमें कि आपको अपना शरीर स्वस्त रखने की बहुत आवश्यकता है एक स्वस्त शरीर में ही सही वेट होता है Body Marks Test Body Marks Test के दोरान आपके शरीर में वो निशान देखे जाते हैं जो कि आपने बनवाए हैं या फिर नाचरली बन गया है अर्थात आपके शरीर में हाथों में कहीं पर टैटू तो नहीं है या किसी प्रकार का कोई कट का निशान तो नहीं है अगर इस प्रकार से आपके शरीर में किसी भी प्रकार का कोई भी Body Marks पाया जाता है तो इस Marks की अच्छी तरह से जाच होते हैं और अगर आपके निशान शरीर पर गलत जगों पे हुए या फिर आपके शरीर पर किसी भी प्रकार का गलत निशान हुआ तो आपको भरती से बाहर भी किया जा सकता है किसी चोट का निशान होने पे इतनी प्रॉब्लम नहीं आती जितने के किसी टाटू के निशान पे आते है आपके शरीर पे नाच्रल कोई भी बॉडी मार्क्स है तो उससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर आपके घुटने आपस में मिल रहे होते हैं तो आपको इस भरती से बाहर निकाल दिया जा सकता है या फिर आपके घुटनों के बीच में बहुत अधिक स्पेस है तो भी आपको समय दिया जा सकता है नौकनी की बहुत तरह की एक्सरसाइज होती है जिनसे आप अपने पैरों को नौर्मल कर सकते हैं अगर आपको उन एक्सरसाइज के बारे में जानना हो तो हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताइए लिग्स वेंस टेस्ट के दोरान आपके पैरों की नसों का टेस्ट होता है इस टेस्ट में आपके पैर के जस्ट बैक साइड में और पैर के लिफ्ट साइड में जो नसे होती है उनका टेस्ट होता है कहीं आपकी नसे फूल तो नहीं रही या फिर कोई अन्य प्रॉब्लम तो नहीं है इस अवस्था में जितना अधिक आप अंदर से घबराएंगे उतनी ही अधिक आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं इसलिए आपको अपना शरीर मेडिकल टेस्ट के दौरा नॉर्मल रखना है फ्लैटफोट टेस्ट में आपके पैरों के तलवों के नीचे जगा होनी चाहिए कई बार आपने देखा होगा कि हमारे तलवे के नीचे जगा होते हैं हम किसी भी समतल जगा पर अपना पैर रखते हैं तो आप आसानी से अपने पैरों को देख सकते हैं अगर आपके तलवे क चाहिए जैसे कि किसी नॉमल व्यक्ति के होते हैं फ्लैट फुट टेस्ट में यही चेक किया जाता है कि आपके पैर के तलवे नॉमल है या फिर उनमें किसी प्रकार की कोई प्रॉबलम है अगर किसी प्रकार की कोई प्रॉबलम है तो आप इससे एक्सरसाइज करके आसानी से सही कर सकते हैं. Feet Fingers Test दोस्तों Feet Fingers Test के दोरान आपके पैरों की उंगलियों की जांच के जाते हैं. इस टेस्ट में आपकी उंगलियों का साइज देखा जाता है और उनकी आकरती और लंबाई भी देखे जाते हैं. जस प्रकार से आपके पैर के उंगलियों कहीं अधिक लंबी तो नहीं है या फिर किसी उंगली की कम लंबाई और किसी की बहुत अधिक लंबाई है तो प्रॉब्लम हो सकते हैं. अगर आपकी उंगलिया अधिक कटे हुई हैं First Eye Test इस टेस्ट में आपकी आँखों के सामने एक पेंसिल को गुमाया जाता है और जिस तरह वो पेंसिल गुमाया जाती है उसी तरफ आपकी आँखों का जो काला भाग होता है उसे पेंसिल के तरफ गुमना पड़ता है ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसमें आपको अपनी गर्दन नहीं गुमानी है उस पेंसल को जो जांच करता होता है वो लेफ्ट राइट उपर नीचे इस प्रकार से गुमाते हैं बस हमें उस pencil की तरफ left right उपर नीचे देखना पड़ता है, बिना गर्दन move किये। Second eye test इस test के दोरान आपकी आँखों की जाँच की जाती है कि आप दूर और पास आसानी से देख सकते हैं या नहीं। आपके सामने एक ऐसा चार्ट दिखाया जाता है जिसमें ABCD और कुछ अंक होते हैं लिकिन इस चार्ट के खास बात यह होती है कि इस चार्ट में जो भी अंक या जो कुछ भी लिखा रहता है उनमें कुछ का size बड़ा होता है और कुछ बहुत छोटे होते हैं बस आपको उसे पढ़ के बताना है और अगर आप ऐसा आसानी से कर सके तो आप पास हो जाओगे थोड़ आई टेस्ट ब्लाइंड टेस्ट तीसरे टेस्ट के दोरान आपको ऐसा चार्ट दिखाया जाता है जिसमें गहरे कलर में कोई अंक लिखा होता है या फिर कुछ और लिखा होगा बस उसे पढ़ के बताना होता है इस प्रकार से ब्लाइंड टेस्ट होता है इस प्रकार के टेस्ट को कलर विजिन टेस्ट भी कहते हैं इर टेस्ट दोस्तों इर टेस्ट में आपके कानों को अच्छी तरह से देखा जाता है जैसे कि आपके कान के अंदर किसी भी प्रकार का की जाती है ताकि पता लग सके कि आपकी सुनने की शमता सही है या फिर आपके कान के अंदर किसी भी प्रकार के कोई प्रॉब्लम तो नहीं है तो दोस्तों इस प्रकार आई टेस्ट होता है नोस टेस्ट दोस्तों नोस टेस्ट में आपकी नाग को अच्छी तरीके से देखा जाता है कि कहीं आपकी नाग के अंदर भी किसी प्रकार का कोई फोड़ा फुनसी तो नहीं है, या फिर इसके अलावा आपकी नाग की जो हड़ी है, वो तो कहीं नहीं टूटी, या फिर किसी अन्य प्रकार की कोई समस्या तो नहीं है, बस इसे चेक किया जाता है, तीथ टेस दोस्तों टीथ टेस्ट में दान्तों की अच्छी तरीके से जाच की जाते हैं और इस जाच के दोरान आपके दान्तों का साइज सही है और कहीं आपके दान्त सड़े हुए तो नहीं है ये चेक किया जाता है और साथ ही आपके द्यांट कहीं आपके मुँंग से वाहर तो नहीं निकल रहे हैं वो भी अच्छी तरीके से जाचा जाता है जब भी इस प्रकार से medical test हो तो अपने द्यांटों की अच्छी तरह से साफ सफाई करने के बाद ही medical test करवाना चाहिए इस टेस्ट के जरीए ये भी चेक किया जाता है कि आपके मूँ के अंदर दांतों में या कहीं कैंसर जैसी किसी भी प्रकार के कोई समस्या तो नहीं है हार्ट टेस्ट जुस्तों हार्ट टेस्ट में आपके हृदय की जैंच की जाते है और इस जांच के दोरान आपके हृदय की धड़कनों को चेक किया जाता है कि कहीं आपकी धड़कने अधिक तेज तो नहीं है या फिर आपकी धड़कन कम तो नहीं है हाट टेस्ट के दोरान आपकी धड़कन नॉर्मल होनी चाहिए साफधानी रखने वाली बात ये कि बहुत से कैंडिडेट घबरा जाते हैं और इस वज़ा से उनकी हार्टबीट बढ़ जाते हैं लेकिन आप लोगों को इस चेक अप के दोरान नॉर्मल रहना है ताकि आपको ऐसी किसी भी प्रकार की समस्या ना है दोस्तों इस टेस्ट में अच्छी तरीके से जाज की जाते हैं कहीं आपका ब्लड प्रेशर अधिक तो नहीं है या फिर आपका ब्लड प्रेशर बहुत कम तो नहीं है अर्थात आपका ब्लड प्रेशर नॉमल होना चाहिए लेकिन इसमें इतनी अधिक समस्या नहीं आती बस आपको सावधानी रखने की जरद पड़ते हैं पाम टेस्ट दोस्तों पाम टेस्ट के दोरान आपके हतेलियों की जाज की जाते हैं इस जाँच के दौरान आपकी हथेलियों में कहीं अधिक मात्रा में पसीना तो नहीं आता है, यह चेक किया जाता है दोस्तों टेस्टिकल स्टेस्ट में अंड कोश का चेक अप किया जाता है इस जांच के दोरान उम्मीदवार के अंड कोश को अच्छी तरीके से जांचा जाता है कि कहीं उनका साइज अधिक तो नहीं है या फिर कम ज्यादा तो नहीं है इस जांच के दोरान ये भी जांचा जाते हैं तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही आप कोई वीडियो कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताएं और साथी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना बिलकुल ना बोलें